नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके रेलवे group D और NTPC-2 एग्जाम को देखते हुए हमने आपके लिए पिछले सालों के पेपर कराने स्टार्ट किए हैं। आज हम आपको रेलवे NTPC का CBT 1 का जो 2021 से पेपर संपन्न हुआ था उस पेपर के आज हम आपको REASONING के क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। इस सेट में REASONING के लगभग 25 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए देखते हैं कि आप इन 25 प्रश्नों में से कितने क्वेश्चन को सही कर पाते हैं। ये हमारा REASONING का पांचवा वीडियो है। इसके पहले भी हमने आपको इसी प्रकार के 4 वीडियो कराए हुए हैं, उसे आप लोग प्ले स्टोर में जाकर के वहां पर से देख सकते हैं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, नीचे दी गई आकृति को आपको ध्यान से देखना है, इसके बाद में प्रश्न का उत्तर देना है। तो ये आकृति देखिए आपके सामने नजर आ रही है। यहाँ पर देखिए जो स्क्वायर है वो आर्टिस्ट को दर्शा रहा है, जो सर्किल है वो प्लेयर्स को दर्शा रहा है और जो ट्रायंगल है वो डॉक्टर्स को दर्शा रहा है। तो आपको बताना है कितने डॉक्टर ना तो कलाकार हैं और ना तो खिलाड़ी हैं। तो देखिए डॉक्टर किसको दर्शा रहा है, जो ट्रायंगल है उसके अंदर के सारे के सारे डॉक्टर्स हैं और ये ट्रायंगल के अंदर जितनी संख्याएं लिखी गई हैं वो ना तो कलाकार से टच होनी चाहिए ना तो खिलाड़ी से, मतलब कि ना तो सर्किल से टच हो और ना तो वर्ग से। तो यहाँ पर आप देखिए ट्रायंगल के अंदर जो 17 है वो ना तो वर्ग से टच हो रहा है और ना तो सर्किल से टच हो रहा है, इसलिए 17 जो होंगे, 17 डॉक्टर जो होंगे वो तो ना तो कलाकार होंगे ना तो खिलाड़ी हैं। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो हैं वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सकें। दूसरा क्वेश्चन है 7.45 घंटों को घंटे, मिनट और सेकंड में आप कैसे चेंज करेंगे। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। जो NTPC का CBT 1 का 2021 में पेपर संपन्न हुआ है उसके हर सेट में आपको एक क्वेश्चन इस प्रकार का देखने का अवसर मिलेगा। इस सेट में तो दो क्वेश्चन रखे गए हैं, तो सबसे पहले पहला वाला करते हैं, अगर नहीं समझ में आएगा तो दूसरे वाले में आप लोग समझ लीजिएगा। वीडियो को रोक करके एक बार आप लोग प्रयास कर लीजिए। यहाँ पर देखिए 7.45 घंटा लिखा गया है, इसका मतलब 7 घंटा तो आपको पूरा का पूरा मिल रहा है, तो 7 घंटा तो आपको सारे के सारे ऑप्शनों में देखने को अवश्य मिलेगा। अब यहाँ पर बात आती है 0.45 घंटों को मिनट और सेकंड में आप कैसे चेंज करेंगे। तो सबसे पहले 0.45 को चेंज करते हैं, पॉइंट हटाने के बाद पॉइंट के नीचे एक रखिए, जितनी संख्या है वो जीरो जीरो कर देंगे तो पॉइंट हट जाएगा। इसका मतलब पैंतालीस बटे सौ घंटा आ गया। अब घंटे को मिनट में चेंज करेंगे तो 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो अब ये बन गया मिनट में, काट लीजिए और मल्टीपल कर सकते हैं, पाँच छः का तीस और छः चौको चौबीस, तीन सत्ताईस, दो सौ सत्तर बटे दस मिनट आ गया। जीरो से जीरो कट जाएगा तो 27 जो आएगा ये आपको मिनट में मिलेगा। अगर 27 पॉइंट कुछ आता 1 2 3 4 तो वो मिनट को हम लोग फिर सेकंड में चेंज करते हैं, लेकिन पॉइंट में तो वैल्यू आई नहीं है, इसलिए 7 घंटा 27 मिनट 0 सेकंड जो होगा वो इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, समझ में आया आपको।
नहीं समझ में आया हो तो नेक्स्ट अभी एक क्वेश्चन और आएगा, वहाँ पर आप लोग समझ लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरे पद के साथ में वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले के साथ में है। जैसे कि घड़ी का संबंध समय के साथ में है तो थर्मामीटर का संबंध किसके साथ में होगा? सही ऑप्शन होगा तापमान के साथ में, ठीक है। देखिए कुछ लोग जल्दबाजी में बुखार सही करके चले जाते हैं क्योंकि वो समझते हैं घड़ी जो है समय देखने के काम में आती है, तो थर्मामीटर किसको देखने के काम में आता है, बुखार को, तो दूसरे ऑप्शन को सही कराते हैं। जबकि बुखार में भी आप लोग टेम्परेचर को देखते हैं कि टेम्परेचर अप हो रहा है कि डाउन हो रहा है, तो तापमान को देखते हैं हम लोग। सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। चौथा क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरे पद के साथ में वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले के साथ में है। उसी टाइप का क्वेश्चन है, जैसे कि रणथंभौर का बाघ के साथ में संबंध है तो काजीरंगा का किसके साथ में संबंध होगा? रणथंभौर पड़ता है राजस्थान में, यहाँ पर एक नेशनल पार्क है रणथंभौर नेशनल पार्क, वहाँ पर बाघ पाए जाते हैं। इसी प्रकार से काजीरंगा नेशनल पार्क में एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है, ये काफ़ी फेमस है, असम में पड़ता है काजीरंगा, ठीक है। तो सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। जंगली गधों के लिए गुजरात में एक नेशनल पार्क है घुड़खर, ठीक है, और एशियाई शेरों के लिए गिर नेशनल पार्क है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है, एक महिला की ओर इंगित करते हुए जयंत कहता है कि वह प्रशिक्षित की बहन है जो दुष्यंत और आभा का भाई है। आभा जयंत की साली है और उसकी एक ही बहन है। जयंत का उस महिला के साथ में क्या रिलेशन होगा ये आपको बताना है। बढ़िया क्वेश्चन है, वीडियो को रोक करके सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास करेंगे, नहीं आएगा तो उसके बाद ही आप लोग सोल्यूशन को देखेंगे। देखिए यहाँ पर कहा गया है कि एक महिला की ओर इंगित करते हुए जयंत कहता है कि वह प्रशिक्षित की बहन है, तो मतलब जिसके बारे में महिला के बारे में बात की जा रही है उसका नाम नहीं दिया गया है, लेकिन ये बताया गया कि वो प्रशिक्षित की बहन है। तो बहन है, इसके लिए हम लोग सबसे पहले निगेटिव साइन ऊपर लगा लेंगे ताकि ये मालूम चले कि लेडीज़ कौन है जेंट्स कौन है। जो जेंट्स होगा उसके ऊपर प्लस लगा देंगे, लेडीज़ के ऊपर माइनस लगा देंगे। तो प्रशिक्षित की बहन है उसके बारे में चर्चा की जा रही है। अब यहाँ पर कह रहा है जो दुष्यंत और आभा का भाई है, मतलब प्रशिक्षित के बारे में जो लिखा गया है, जो दुष्यंत का और एक आभा है, ठीक है, उसका ही भाई है। दुष्यंत और आभा का भाई कौन है? प्रशिक्षित। अब क्या कहा गया, आभा जयंत की साली है, ठीक है, आभा जो है जयंत की साली है। अब आभा साली तभी होगी जब इसकी जो बहन है, देखिए सारे जो हैं भाई बहन है, आभा, दुष्यंत, प्रशिक्षित और एक जिसका नाम नहीं दिया गया है, ये सभी आपस में भाई बहन है। तो आभा जयंत की साली तभी लगेगी जब आभा की बहन जयंत के साथ में शादी करेगी। तो यहाँ पर ये बहन जो है इसका नाम तो नहीं दिया गया, लेकिन इसकी शादी जो होगी वो जयंत के साथ में होगी, ठीक है, ये तो कंफर्म हो गया, इसकी शादी जयंत के साथ में होगी।
और यहाँ पर कहा भी गया है आभा जयंत की साली है और उसकी एक ही बहन है, मतलब आभा की एक ही बहन है जिसके साथ में जयंत की शादी हुई है। तो जयंत का उस महिला के साथ में क्या संबंध होगा? जयंत उस महिला का पति लगेगा। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। करके देखिएगा, पति ही निकलेगा। छठवां क्वेश्चन है, कथन और निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है। चलिए कथन को पढ़ते हैं। सभी बोर्ड काले हैं और सभी काले सफेद हैं। तो निष्कर्ष चार आपको दिए गए हैं, एक दो तीन चार। इसमें से आपको बताना है कितने निष्कर्ष आपको सही लग रहे हैं। वेन डायग्राम की सहायता लेते हैं। क्या कह रहा है, सभी जो बोर्ड हैं, जो सभी बोर्ड हैं वो काले हैं, मतलब बोर्ड का गोला जो होगा वो काले के अंदर कर देंगे हम लोग, समझने के लिए एक हिसाब से डायग्राम बना लेते हैं। और सभी जो काले हैं, मतलब काले का जो गोला होगा वो सफ़ेद के अंदर हो जाएगा। सभी काले सफ़ेद हैं। चलिए अब हम लोग निष्कर्ष को पढ़ते हैं। कोई भी सफ़ेद काला नहीं है, कोई भी सफ़ेद काला नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता, कुछ तो होंगे ही होंगे, गलत हो गया। सभी काले बोर्ड हैं, सभी काले बोर्ड हैं, ऐसा नहीं है, सभी बोर्ड काले हैं। सभी सफ़ेद काले हैं, सभी सफ़ेद काले हैं, ऐसा गलत है। सभी काले सफ़ेद हैं, ये भी गलत हो गया। सभी बोर्ड सफ़ेद हैं, सभी जो बोर्ड हैं वो सफ़ेद, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि बोर्ड का गोला जो है ये पूरा का पूरा सफ़ेद के अंदर रखा गया है, इसलिए सिर्फ चौथा ही वाला विकल्प जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। तो यहाँ पर लिखा गया है चौथा, यही वाला निष्कर्ष चौथा वो सही निष्कर्ष होगा। सातवां क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आ सकता है। तो ये सीरीज आपको दी गई है, इस सीरीज में नेक्स्ट पद आपको बताना है। यहाँ पर देखिए बीच में न्यूमेरिकल वैल्यू है चौंतीस, छियालीस, अट्ठावन, सत्तर। तो यहाँ पर देखिए बारह बारह की बढ़ोतरी हो रही है, बारह चौंतीस बारह छियालीस, छियालीस में बारह जोड़ेंगे अट्ठावन, अट्ठावन में बारह जोड़ेंगे सत्तर, और सत्तर में बारह जोड़ेंगे तो बयासी आएगा बीच में। बयासी तो दो ऑप्शन ही मिल रहा है, इसका मतलब एक से देखिए पहले में मिल रहा है, दूसरे मिल रहा है, तो हम लास्ट वाले पद को मिला लेते हैं। पी और क्यू में से कोई एक ही वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, तो लास्ट वाले पद को मिलाते हैं। ई जो होता है वो पांचवें स्थान पर होता है और एच किस स्थान पर होता है, आठ, मतलब कि पाँच तीन आठ की बढ़ोतरी हो रही है। तीन तीन की बढ़ोतरी करते हैं, आठ तीन ग्यारह, के का स्थान ग्यारह ही होता है, ग्यारह तीन चौदह, एन का स्थान चौदहवां होता है, चौदह तीन सत्रह करेंगे और सत्रहवें स्थान पर क्यू होता है, तो क्यू वाला पद आएगा। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? तीसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। आठवां क्वेश्चन है, यदि किसी कूट भाषा में मोबाइल को ऐसा लिखा जाता है, ठीक है, उसी कूट भाषा में सांग को आप कैसे लिखेंगे? चलिए कूट भाषा को मिलाना स्टार्ट करिए कि मोबाइल से ये कैसे बना, तो सांग को हम लोग आराम से बना लेंगे। देखिए एम का स्थान होता है तेरहवां और एल का स्थान होता है बारहवां, मतलब कि सीरीज जो है एम से एल में माइनस वन का अंतर आया। ओ को मिलाते हैं, ओ का स्थान होता है पंद्रहवां और एम का स्थान होता है तेरह, मतलब ओ से एम में माइनस टू का अंतर आया। ठीक है, समझिएगा सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है। पहले एक कम कर रहा है, फिर दो कम कर रहा है। नेक्स्ट वाले में देखिए बी जो होता है वो दूसरे स्थान पर होता है और वाई देखिए वाई पच्चीसवें स्थान पर होता है। मतलब अगर आप तीन कम करेंगे, तीन पीछे की ओर जाएंगे तो आपको वाई मिलेगा। तो ये सीरीज जो आगे बढ़ रही है वो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन से आगे बढ़ रही है। पहले वाले लेटर्स को एक से कम करना है, दूसरे वाले को दो से, तीसरे वाले को तीन से, चौथे वाले को चार से, जितने लेटर्स हैं वो इतना आपको कम करना है। तो सॉन्ग में देखेंगे हम, एस जो आता है उन्नीसवें स्थान पर आता है, तो आर से स्टार्टिंग होगी, आर अठारहवें स्थान पर आता है। आर एम, आर एम दोनों मिल रहा है, तीसरे वाले पद को मिला लेते हैं, एन जो होगा वो तीन से कम होगा, एन होता है चौदहवें स्थान पर, तीन कम करेंगे हम लोग तो आएगा ग्यारह, तो मतलब आर एम के बाद में के आना चाहिए, तो लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। इस प्रकार से आप सारे पद को ना मिला करके जिस जिस ऑप्शन में आपको संदेह हो उसी पद को मिला करके समय को आप बचा सकते हैं। नौवां क्वेश्चन है, दी गई श्रेणी में से ऐसे कितने सात हैं जिनके ठीक बाद तीन नहीं है और ठीक पहले आठ हो, ऐसे सात आपको ढूंढने हैं। मतलब कि सात के पहले आठ वाला सात आपको ढूंढना है और बाद में तीन नहीं होना चाहिए। ठीक है, ऐसे सात ढूंढने का प्रयास करते हैं इन सारी सीरीजों में। यहाँ पर देखिए पहला सात जो है इसके पहले आठ है और बाद में तीन नहीं है, तो ये तो पहला सात हो गया। इसके बाद नेक्स्ट सात में देखिए इसके पहले तो आठ भी नहीं है, इस सात के पहले आठ है लेकिन बाद में दो है, तो इसको ले लेंगे क्योंकि तीन नहीं होना चाहिए, ये दूसरा सात हो गया। इसके बाद इस सात के पहले तो आठ ही नहीं है, इस सात के पहले भी आठ नहीं है, ये वाला सात देखिए इसके पहले आठ है और बाद में तीन नहीं है, तो ये तीसरा सात हो गया। ऐसे आपको तीन सात मिलेंगे जिनके पहले आठ होगा और बाद में तीन नहीं है, तो लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। दसवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है इनमें से सबसे लंबा कौन है। ठीक है, प्रयास करिए आप लोग शब्दों को समझने का, शब्दों का ही हेर फेर है। मैरी आयुषी से लंबी है, गुंजन आयुषी से लंबी है, किंतु शालिनी से छोटी है जो मैरी से लंबी है, तो सबसे लंबा कौन है ये आपको बताना है। चलिए प्रयास करिए एक बार आप लोग, देखिए क्या आप निकाल पा रहे हैं कि नहीं। देखिए यहाँ पर कहा गया मैरी जो है वो आयुषी से लंबी है, ठीक है, आयुषी से लंबी हो गई।
लेकिन अभी आगे और कहा जा रहा है गुंजन आयुषी से लंबी है, तो गुंजन जो होगी वो आयुषी से आगे होगी, इससे भी ज़्यादा गुंजन लंबी है आयुषी से, किंतु शालिनी से छोटी है। कौन? गुंजन। अब शालिनी के बारे में कहा गया आगे भी जो मैरी से लंबी है, कौन? शालिनी जो है मैरी से लंबी है, तो शालिनी को आगे रखेंगे, यहाँ पर शालिनी लिखा ही गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्रम समझ गए, सबसे लंबा शालिनी हो गई, उसके बाद में मैरी, फिर गुंजन, फिर आयुषी, सबसे छोटी आयुषी, ठीक है। क्रम से चारों को लगा लीजिए आप, तो आपसे पूछा गया इनमें से सबसे लंबी कौन है, शालिनी होगा। दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, ठीक है। समझ गए आप भाषा को। जो लिखा जाता है जिसके बगल में होता है उसी के लिए जो लिखा जाता है, तो इस पर आप लोग को भ्रम ना हो। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए लिखा गया यदि एक लड़के को पता चलता है कि वह लड़कों की एक पंक्ति में दाईं ओर से ग्यारहवें स्थान पर है और बाईं ओर से पांचवें स्थान पर है, तो पंक्ति में कितने लड़कों को शामिल किया जाना चाहिए ताकि पंक्ति में लड़कों की संख्या उनतीस हो जाए। तो कैसे करेंगे आप, देखिए दाईं ओर से ग्यारहवें स्थान पर है, मतलब कि दाईं ओर से अगर ये लड़का ग्यारहवें स्थान पर है और बाईं ओर से पांचवें स्थान पर है, इसका मतलब टोटल अगर हम लोग इस पंक्ति में लड़कों की संख्या निकालें तो 11 प्लस पाँच माइनस एक, एक घटा लेते हैं क्योंकि हम लोग दोनों तरफ से स्थान ले रहे हैं ना इसका, क्योंकि इधर से भी हमने कह दिया पांचवा, इधर से भी कह दिया ग्यारह है, तो ये दो बार जुड़ गया, इसलिए 11 प्लस पाँच सोलह हो जाएगा और सोलह माइनस एक पंद्रह। इस पंक्ति में टोटल पंद्रह आदमी पहले थे, लेकिन ये कह रहा है कि इस पंक्ति में कितने लड़कों को और शामिल किया जाए ताकि पंक्ति में लड़कों की संख्या उनतीस हो जाए। तो पहले तो पंद्रह थे, अभी इसको उनतीस करना है तो चौदह और जोड़ दीजिए लड़कों को। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? दूसरा ऑप्शन। समझ गए आप लोग? जब इधर से भी स्थान दिया जाए और इधर से भी स्थान दिया जाए दोनों तरफ से, तो माइनस एक करा जाता है दोनों को जोड़ने के बाद, क्योंकि आपने दोनों तरफ से इसको जोड़ लिया, इसलिए पंक्तियों की संख्या निकालने के लिए ग्यारह प्लस पाँच माइनस एक कर लेंगे तो पंक्ति में लड़के होंगे पंद्रह, कह रहा है उनतीस करने हैं तो चौदह और जोड़ देंगे, उनतीस हो जाएंगे। बारह नंबर क्वेश्चन है, कथन और निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है। कथन में लिखा गया है संगीत मानसिक शांति के लिए बहुत अच्छा है। तो ये दो निष्कर्ष निकल रहे हैं, इन दोनों निष्कर्षों को देखिए क्या आपको सही लग रहा है। पहला निष्कर्ष है अरिजीत सिंह की आवाज़ अच्छी है, दूसरा किशोर कुमार एक प्रसिद्ध गायक थे। तो देखिए कथन में संगीत के बारे में चर्चा की गई है, उसमें कहीं पर भी सिंगर के नाम की चर्चा नहीं की गई है, तो यहाँ पर अरिजीत सिंह किशोर कुमार कैसे आ गए? दोनों ही निष्कर्ष बिल्कुल गलत होंगे। माना कि ये संगीत से जुड़े हुए हैं, लेकिन हम दो नामों की चर्चा कैसे कर सकते हैं? तो सही ऑप्शन होगा कोई भी निष्कर्ष पालन नहीं करता है, तो ठीक है, पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसमें दिए गए शब्दों के बीच में वही संबंध है जो दिए गए शब्द युग्म के शब्दों के बीच में है। जैसा कि बैग का संबंध चमड़ा के साथ में है, वैसा आपको इन चार ऑप्शन में से ढूंढना है किसका संबंध किसके साथ में है।
बैग जो है चमड़ा से बनता है तो पानी पीना से बनता है क्या? प्लास्टिक पॉलीमर से बनता है क्या? मोबाइल नेटवर्क से बनता है क्या? या फिर सूटकेस यात्रा से बनता है? सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन, जो प्लास्टिक है वो पॉलीमर से बनता है। दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। बैग जो है चमड़ा से बनता है, प्लास्टिक का निर्माण पॉलीमर से होता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, देखिए कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन आया है। कथन आपको यहाँ पर दो दिए गए हैं, निष्कर्ष चार दिए गए हैं। देखिए 2018 का जो group D का मैं आपको REASONING का पेपर करा रहा हूँ, क्योंकि अलग अलग हम आपको REASONING करा रहे हैं, NTPC CBT 1 की भी आपको REASONING करा रहे हैं और group D की भी REASONING करा रहे हैं। तो दोनों में आप अंतर ये समझ रहे होंगे कि 2018 वाला जो group D का पेपर हुआ था वहाँ पर दो कथन थे और दो ही निष्कर्ष आपसे पूछता था। लेकिन अभी आपने इसके पहले भी एक प्रश्न देखा होगा, ये प्रश्न भी देख रहे हैं, यहाँ पर आपको चार निष्कर्ष दिए गए हैं, तो चारों को आपको बताना होगा इसमें से कौन सा निष्कर्ष सही निकल रहा है। तो ये अंतर है आपका 2018 वाले एग्जाम में और 2021 का जो रेलवे का एग्जाम हुआ है। ठीक है, चलिए तो वेन डायग्राम की सहायता लेते हैं। यहाँ पर लिखा गया कुछ बैग किताबें हैं, तो कुछ बैग का गोला जो होगा हम किताबों के साथ में अटैच कर देंगे, किताबें। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, सभी कलम किताबें हैं, जो कलम का गोला होगा वो किताब के अंदर होगा। ठीक है, समझ गए, सभी कलमों का गोले को किताब के अंदर कर देंगे क्योंकि कह रहा है कथन के अनुसार। अब निष्कर्ष देखते हैं, सभी बैग कलम हैं, सभी बैग कलम हैं, ऐसा नहीं है। सभी बैग किताबें हैं, कुछ बैग किताबें हैं, ये भी गलत है। कोई भी कलम किताब नहीं है, कोई भी कलम किताब नहीं है, ऐसा बिल्कुल गलत है क्योंकि सबकी सब कमले, कमले जो हैं किताब हैं। कोई भी कलम बैग नहीं है, ये बात सही, क्योंकि हमने गोले को अलग भी किया है और इसने भी नहीं कहा था कि इसको अटैच करना है, जब कहा नहीं तो अटैच नहीं करेंगे। इस हिसाब से ऑप्शन वाला लास्ट वाला ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही ऑप्शन हो जाएगा। कोई भी कलम बैग नहीं है, लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, देखिए प्रश्न और तर्क से क्वेश्चन आया है। प्रश्न को आपको ध्यान से पढ़ना है और बताना है कौन सा तर्क आपको सही लग रहा है। प्रश्न में आपसे पूछा गया है, क्या निरक्षरों को वोट डालने से वंचित किया जाना चाहिए? मतलब कि, कि जो अनपढ़ हैं उनको वोट डालने की अनुमति नहीं देनी चाहिए, वंचित कर देना चाहिए। अब दो तर्क निकलते हैं। पहला तर्क में हाल ही में उत्तर दिया गया है, क्योंकि उन्हें आसानी से गुमराह किया जा सकता है, इसलिए उन्हें वोट डालने से वंचित किया जाना चाहिए। दूसरा कह रहा है नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, या उनका संवैधानिक अधिकार है। तो आपको कौन सा तर्क सही लग रहा है? यहाँ पर आपको दूसरा ही तर्क सही लगना चाहिए, क्योंकि वोट डालना उनका संवैधानिक अधिकार है, संविधान में लिखा गया है, और संविधान में ये कहीं पर भी नहीं लिखा गया कि निरक्षर या फिर अनपढ़ लोग वोट नहीं डाल सकते हैं। ठीक है, वो अनपढ़ जरूर हैं लेकिन दिमाग सबके पास होता है, कहाँ पर किसको वोट डालना है वो सबको मालूम होता है, इसलिए वोट डालने से वंचित नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया गुमराह किया जा सकता है। गुमराह तो किया जाता है लेकिन वो समझते हैं उनको वोट कहाँ पर सही डालना है। तो कथन दो की पुष्टि होती है क्योंकि संवैधानिक अधिकार है, इसलिए आप वंचित नहीं कर सकते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, उस संख्या का आपको चयन करना है जो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आ सकती है। तो सीरीज है, सीरीज को आगे बढ़ाइए और प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर इस संख्या को पूर्ण कीजिए। ठीक है, जूम कर दिया आपके लिए। यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर कौन सी संख्या आएगी, ध्यान से आपको सीरीज को देखना है। देखिए पाँच से नौ हो रहा है, नौ से सत्रह हो रहा है, तो पाँच दूना दस होता है, पाँच दूना दस होता है, एक कम कर दीजिए नौ आ गया, नौ दूना अठारह होता है, एक कम कर दीजिए सत्रह आ गया, सत्रह दूना चौंतीस होता है, एक कम कर दीजिए तैंतीस आ जाएगा, तैंतीस दूना छाछठ होता है, एक कम कर देंगे पैंसठ आ जाएगा, पैंसठ दूना एक सौ तीस होता है, एक कम कर देंगे एक सौ उनतीस आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? तीसरा वाला ऑप्शन जो होगा, दो गुना से एक कम करना है तो तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, उस अक्षर का आपको चयन करना है जो श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आएगा। तो पहले वाली जो थी न्यूमेरिकल वाली थी, ये अल्फाबेट की श्रृंखला है। इसमें देखिए कैसे बढ़ोतरी हो रही है, L J H F D. ठीक है, अगर आप अल्फाबेट में इनके स्थानों को देखेंगे, एल होता है बारहवें स्थान पर, जे होता है दसवें स्थान पर, मतलब कि दो कम हुआ, एच होता है आठवें स्थान पर, मतलब फिर दो कम हो गया, एफ होता है छठवें स्थान पर, मतलब फिर दो कम हो गया, डी होता है चौथे स्थान पर, दो कम हुआ इसमें भी, तो डी दो कम हुआ, मतलब डी से दो कम होगा नेक्स्ट वाला पद, चार से दो कम करेंगे दो आएगा, दो दूसरे स्थान पर अल्फाबेट में कौन होता है, बी होता है, तो सही ऑप्शन होगा तीसरा ऑप्शन। तो ये जो अल्फाबेट की सीरीज है उसमें आपको दो दो से कम करते हुए चलना है, तो यहाँ पर नेक्स्ट पर जो होगा वो बी वाला ऑप्शन होगा और बी तीसरे ऑप्शन में लिखा गया है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, उस अक्षर का आपको चयन करना है जो प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आ सकता है। तो ऐसे देखिए कई क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो इनकी प्रैक्टिस करके आपको एग्जाम में जाना है। ए सी ई जी आई के, समझिएगा। देखिए ए का स्थान जो होता है वो पहला स्थान होता है, सी तीसरे स्थान पर आता है, ई पांचवें स्थान पर आता है, जी सातवें स्थान पर आता है, आई नौवें स्थान पर आता है और के आता है ग्यारहवें स्थान पर। तो एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह, यहाँ पर आप देख रहे हैं विषम संख्याओं के क्रम में चल रहा है, तो ग्यारह के बाद तेरह विषम में आता है, तेरह तेरहवें स्थान पर एम आता है अल्फ़ाबेट में, तो एम वाली सीरीज को आप आगे बढ़ाएंगे। तो इस प्रकार से आप अल्फ़ाबेट के सारे आपको लेटर्स के नंबरिंग याद होना चाहिए कि 26 लेटर है तो 26वें स्थान पर कौन है, 14वें स्थान पर कौन से, 15वें स्थान पर कौन है, तभी आप तेजी ला पाएंगे और तुरंत गिन पाएंगे कितना कौन कम हो रहा है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, देखिए फिर से श्रृंखला आई है और प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको बताना है कि कौन सी संख्या आ सकती है।
तो ये तीन पद आपको दिए गए, चौथा पद आपको सोचना है किस अनुसार आगे बढ़ेगा। वीडियो को रोकिए, क्या चेंजमेंट हो रहा है नेक्स्ट पद में, ये को समझिए आप लोग। देखिए यहाँ पर 12.24 लिखा गया है। अगर इसमें आप बारह चौक अड़तालीस कर दीजिए, पहले दोनों पद में चार का मल्टीप्लाई, बारह चौक अड़तालीस और चौबीस चौके छियानवे, मतलब कि बारह में दो गुना करिए और पॉइंट के बाद की जो वैल्यू उसमें दो गुना करिए तो नेक्स्ट वाली वैल्यू आपको प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार से अड़तालीस का चार गुना करेंगे तो एक सौ बानवे और छियानवे का चार गुना करेंगे तो तीन सौ चौरासी। नेक्स्ट वाला जो पद होगा एक सौ बानवे का चार गुना कर लीजिए और तीन सौ चौरासी का चार गुना करेंगे, बीच में दशमलव लगा दीजिएगा। एक सौ बानवे का चार गुना करेंगे तो सात सौ अड़सठ और सात सौ अड़सठ के बाद में पॉइंट लगाना है आपको, और फिर तीन सौ चौरासी का चार गुना करेंगे तो पंद्रह सौ छत्तीस आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सात सौ अड़सठ और पाँच सौ, पंद्रह सौ छत्तीस। पंद्रह सौ छत्तीस ये वाला ऑप्शन, देखिए दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको चार से मल्टीप्लाई करना है दशमलव के पहले पद को और दशमलव के बाद वाले पद में, उसी प्रकार आपको उत्तर मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए फिर से आपको इसे चेंज करना है। पहले दूसरे नंबर क्वेश्चन में आपको बताया था 3.78 घंटे को घंटे, मिनट और सेकंड में आपको चेंज करना है। चलिए कुछ सीखा हुआ आपने तो इसको प्रयास कर लीजिएगा, नहीं सीखा तो इसमें सीख लीजिएगा। कैसे करेंगे आप, देखिए सबसे पहले 3.78 जो लिखा गया है इसमें तीन घंटा तो पूरा पूरा है, इसलिए तीन घंटा तो निकलेगा ही निकलेगा। एक दो तीन ऑप्शन में तीन घंटा लिखा गया है तो इसी में से कोई एक ऑप्शन होगा, चार घंटा तो आएगा नहीं। अब यहाँ पर देखिए पॉइंट सेवन एट घंटा जो है इसको मिनट में चेंज करना है। सबसे पहले इसका दशमलव हटाएंगे तो अठहत्तर बटे सौ कर देंगे तो दशमलव हट जाएगा। अठहत्तर बटे सौ अभी घंटे में है, चेंज करने के लिए साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो अब ये मिनट में चेंज हो गया। जीरो से जीरो कट जाएगा, मल्टीपल कर लीजिए ऊपर वाले पदों का, करेंगे तो आ जाएगा चार सौ अड़सठ बटे दस। अब ये चार सौ अड़सठ बटे दस आया तो इसको अगर दस से भाग करेंगे तो छियालीस पॉइंट एट आएगा, मतलब कि छियालीस मिनट निकला, क्योंकि हमने मिनट में चेंज ही कर लिया है, साठ से मल्टीप्लाई करने के बाद छियालीस मिनट आ गया। पॉइंट एट जो है ये भी मिनट में है, अभी इसको सेकंड में चेंज करेंगे तो सेकंड की वैल्यू आएगी, लेकिन हमको ऑप्शन मिल चुका है तीन घंटे छियालीस मिनट वाला ये ऑप्शन सही होगा। चलिए निकाल लेते हैं, सेकंड को भी निकाल लेते हैं, क्योंकि पॉइंट एट तो निकला बचा ही ना इसमें, पॉइंट एट बचा, ये मिनट में है, इसको अभी आप चेंज कर लेंगे, दशमलव हटाइए इसका फिर से, और ये मिनट में है तो साठ से गुणा करेंगे तो इस सेकंड में बन जाएगा। ये देखिए जीरो जीरो कटा आठ छंग अड़तालीस, तो अड़तालीस सेकंड आ गया। तो इस प्रकार से आप मिनट से सेकंड में भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन पहले अगर आपको ऑप्शन मिल गया है तो टिक करके आप आगे बढ़ सकते हैं। अगर ये तीसरे ऑप्शन में छियालीस लिख देता फिर आपको सेकंड की वैल्यू निकालनी पड़ती, लेकिन अभी आप छियालीस के बाद भी दूसरे ऑप्शन को सही करके आगे बढ़ सकते थे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका दिए गए शब्दों के बीच में वही संबंध है जो नीचे दिए गए चार ऑप्शनों के बीच में है। ठीक है, जैसा संबंध प्रकाश संश्लेषण का सूर्य के प्रकाश में साथ में है वैसा आपको चार ऑप्शन में ढूंढना है। देखिए प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है वो सूर्य के प्रकाश के साथ ही होती है। उसी प्रकार से लेखन की जो क्रिया है वो कलम के बिना नहीं हो सकती है, तो कलम जरूरी है लेखन के लिए, इसलिए सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। जैसा संबंध ऊपर लिखा गया है वैसा ही संबंध आपको नीचे ढूंढना है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, पाँच सदस्यों की एक टीम उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठी है। उत्तर दिशा इधर होती है ना, तो इधर की ओर मुख करके बैठी है। सी ए के बाईं ओर है और ई के दाईं ओर है, बी डी के बाईं ओर है और ए के दाईं ओर है, तो मध्य में कौन बैठा है ये आपको निकालना है। ठीक है, तो दिशा तो आपको मालूम है ना, पूर्व इधर मानते हैं हम लोग, पश्चिम इधर है, उत्तर ऊपर होता है और दक्षिण नीचे होता है। तो उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठे हैं, मतलब सबका मुख जो है उत्तर दिशा की ओर है, ऐसा मानकर आपको चलना है। क्या कह रहा है, सी जो है वो ए के बाईं ओर है, तो ए के बाईं ओर सी होगा, और सी जो है वो ई के दाईं ओर है, ये भी लिखा गया है, तो सी जो होगा वो ई के दाईं ओर होगा, तो ई इधर होगा। ठीक है, समझ गए आप। सी जो है ए के बाईं ओर है और ई के दाईं ओर है, तो सी बीच में होगा। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा गया है, बी जो है वो डी के बाईं ओर है और ए के दाईं ओर है, क्योंकि ए का दायां तो खाली है, तो यहाँ पर बी हो सकता है। वो कह भी रहा है बी जो है ए के दाईं ओर है और डी के बाईं ओर, तो डी इधर होगा, डी का बायां इधर पड़ेगा। ये हमने उत्तर से ओर सबका मुख कर दिया है। मध्य में कौन बैठा है, मध्य में ए बैठा है। सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। ठीक है, सबको बैठा दीजिए, दायां बायां जैसे कह रहा है, और मध्य में ए बैठेगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानकारी को पढ़ें और दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। तो ये तीन जानकारियां आपको दी गई हैं। इसमें लिखा गया रोहित, शोभित और मनु वॉलीबॉल, टेनिस और खो खो खेलते हैं। रोहित, आशु, मनु वॉलीबॉल, टेनिस और बैडमिंटन खेलते हैं। रोहित, शोभित, दिलीप, मनु खो खो और टेनिस खेलते हैं। तो ये सारी बातें पढ़ लीजिए, प्रश्न को भी समझिए। इनमें से कौन सभी लड़कों द्वारा खेला जाता है, कौन सा खेल जो है सभी लड़कों द्वारा खेला जाता है। तो जो तीनों में खेल हो उसी को आपको ले लेना है। वॉलीबॉल तो इन दोनों में है, तीसरे में नहीं है। टेनिस इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो टेनिस सभी लड़के खेलेंगे। सही ऑप्शन तीसरा ऑप्शन होना चाहिए। खो खो देखिए इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें है।
तो इसी प्रकार से सिर्फ टेनिस ऐसा खेल होगा जिसको सभी लोग खेलेंगे। तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, उस संख्या की आपको पहचान करनी है जो निम्नलिखित श्रेणी से संबंधित नहीं है। मतलब कि ये जो सीरीज दी गई है इसमें एक संख्या जो है विषम तरीके से रखी गई है, बाकी सभी क्रम तरीके से रखी गई हैं। चलिए समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर 289 लिखा गया है और इससे बढ़ करके 306 हो गया है, मतलब बढ़ोतरी कितने की हुई है? दो सौ नवासी से 306 में 17 बढ़ा है। 306 से 340 में कितनी बढ़ोतरी हुई? 34 बढ़ा है। तो आप ये समझ रहे होंगे कि 17 से बढ़ा है फिर 34 से, इसका मतलब नेक्स्ट वाला सत्रह तिक इक्यावन से, सत्रह दूनी चौंतीस होता है, सत्रह तिक इक्यावन, सत्रह चौको अड़सठ, सत्रह पन्ना पचासी, इस मत, इस प्रकार से मतलब बढ़नी चाहिए सत्रह के मल्टीपल पर। अब 340 से तीन सौ नवासी जो है यहाँ पर उनचास ही बढ़ा है, इसका मतलब इस पद में गड़बड़ी हो सकती है, क्योंकि इसको बढ़ना चाहिए था सत्रह के मल्टीपल से इक्यावन से, लेकिन ये उनचास बढ़ा। तीन सौ नवासी से पाँच सौ उनसठ हो गया, यहाँ पर अंतर आएगा कितने का? सत्तर का आ रहा है, और हमारे इस क्रम के अनुसार अड़सठ का अंतर आना चाहिए। मतलब कि अगर 340 के बाद क्या आ जाए, 340 के बाद तीन सौ इक्यानवे आ जाए, अगर तीन सौ इक्यानवे आएगा तो सत्रह इक्यावन इक्यावन से बढ़ोतरी होगी, और फिर तीन सौ इक्यावन से पाँच सौ उनसठ में देखेंगे आप तो फिर यहाँ पर आपको अड़सठ से बढ़ोतरी दिखेगी, और फिर चार सौ उनसठ से पाँच सौ चौवालीस में तो पचासी की बढ़ोतरी मिल ही रही है। इसका मतलब तीन सौ नवासी वाले पद जो है वो गलत लिखा गया है, तीन सौ नवासी की जगह पर तीन सौ इक्यानवे होता तब ये सीरीज हमारी सही ढंग से होती। तो इसी पद में गलती की गई है, वरना सत्रह के मल्टीपल से सब कुछ बढ़िया चल रहा था। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, उस विकल्प का आपको चयन करना है जिसका तीसरे पद के साथ में वही संबंध है जो दूसरे पद का पहले के साथ में है। जैसा जीभ का संबंध स्वाद के साथ में है तो फेफड़े का संबंध किसके साथ में होगा? चार ऑप्शन है। जीभ जो है वो स्वाद लेने के काम में आती है, तो फेफड़ा किस किस काम में आता है? श्वसन के काम में आता है, सांस लेने के काम में आता है। सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। ठीक है, तो यहाँ तक हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। इस सेट में 26 क्वेश्चन REASONING के रखे गए हैं। तो चलिए एक क्वेश्चन में आप लोग को प्रयास करना है। ये देखिए आज का हमारा 26 नंबर क्वेश्चन है, इसका जो आपको कमेंट बॉक्स में देना है। लैंग्वेज बड़ी है लेकिन सवाल काफ़ी सिंपल सा है, करने का प्रयास करिएगा। तीन मित्र हैं ए बी सी, इनके कार्यालय हैं I T H R banking विभाग। ए बैंकिंग विभाग में है और प्रतिदिन आठ घंटे काम करता है, किंतु जो एच आर विभाग में है वो पाँच घंटे काम करता है। बी आलसी है और पूरे दिन काम करना पसंद नहीं है। बी जो है वो गणित की पृष्ठभूमि से है, किंतु बैंकिंग बैंकिंग विभाग में काम नहीं करता है तो एचआर विभाग में कौन है? बनाने का प्रयास करिएगा, समय लेगा लेकिन बढ़िया सवाल है, नहीं आएगा तो नेक्स्ट वाले वीडियो में इसको शामिल कर लेंगे और इसको उत्तर बताने का प्रयास करेंगे। तो ये 26 क्वेश्चन हमने आपको कराए हैं, आप इसमें से कितने क्वेश्चन कर पाते हैं इसे आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम आपको NTPC CBT 1 की भी REASONING करा रहे हैं, group d 2018 की REASONING करा रहे हैं, दोनों को आप कंपेयर कर सकते हैं, कौन आपको कठिन लग रही है कौन आपको सरल लग रही है, लेकिन दोनों करा रहे हैं क्योंकि आप 2021 के लेवल से भी परिचित हो जाएं और 2018 वाले तो आपको कराने ही है, तो group d का भी पेपर है और NTPC-2 का भी पेपर है, ठीक है। दोनों REASONING आपको करा रहे हैं और दोनों को आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं जितनी हमारी पुरानी वीडियो है। तो आप इन 26 क्वेश्चनों में कितने क्वेश्चन को कर पाए हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो आशा करते हैं जो लोग 22 तक पहुंच गए होंगे उनका बेस्ट स्कोर माना जाएगा। 20 से कम वाले थोड़ा प्रयास करिए कि 20 के प्लस हो जाइए, क्योंकि REASONING ऐसा सेक्शन है जहां पर आपकी गलती स्वीकार नहीं है, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। किसी प्रश्न में डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं।